हर्याणा विधान सभा के मानसून सत्र की कारवाई जो है वो संपन हो चुकी है लेकिन क्या कुछ इसमे रहा हमारे साथ कॉंग्रेस के विधायक है वरन मुलाला जो की आज एक बिल पर बोलते होए उनकी तरफ से प्रतिकरिया दी गई जिस अब उसे सिलेक्ट कमेटी को बेज जा गया का कुछ यह विशह था जो तमाम बिलाए आपने इसके लावा भी जो अन्य बिलते उस पर भी आपत्ति जद्राई थी क्या वह बात यह थी कि पांच दिन पहले विधान सभा के अंदर विधेग पहुंच जाने चाहिए जो की नहीं आए इसके लिए मैंने जीरो आ जो है बिना चर्चा हुए पास किये गए क्यों कि ये त्यारी नहीं हमें पता यह और यह जो वी जीरो ना पुलिश संचोधन better देग दोहुजार बाइस लिए अगर पास को इसकर हो कोई होता है तो उसमें विपक्ष स abnorm कंनल एक पहले ना कि पहले हैं यmusic कि से verbally चुरू है कुछ तो उसी दिन मिले उनका इसके अगले दिन मिले हैं और यह और जी कि मैं आज बात कर रहा हूँ यह हरे लिए यह आज ही आ रहा है आज ही इंट्रोड्यूस हो रहा है आज ही डिस्क्रस हो रहा है आज ही पास हो रहा है क्यों ऐसी क्या अवशक्ता थी क्यों ऐसा किया जा रहा था और जब बात आई कि इसके अंदर बात हो रही थी राज्य पुलिस शिकायत प्राधिकरन की मैंने ही पिछ इसमें अधिकारियों को नियुक्त किया गया और अब उस प्राधिकरन के कारे को रोकने की कोशिश थी कि वो जो है स्वप्रेणा से सू मोटो जिसको कहते हैं वो कोई जाच ही नहीं कर सकते किसी भी मामले की आप भली भांती जानते हैं एक वर्दी धारी से कोई वैसे नहीं बात करता तो उसकी शिकायत कैसे करेगा वो भी डी एसपी रैंक से उपर की मानली जी आपके कोई जिले के एसपी होंगे आप बताईए किस तरह से आप उनकी शिकायत करेंगे आप सौ बार डरेंगे आम आदमी क्या करेगा कैसे शिकायत करेगा तो बहुत से ऐसे मामले मामल किया गया यह हटाया जा रहा था कि स्वब प्रेणा से कोई भी मामले की जाच यह राज्य पुलिस शिकायत प्राधिकारण नहीं कर सकता इसका मैंने विरोध किया कि क्यों नहीं कर सकता मान लीजे कोई समाचार पत्र में बात आई कि हाँ किसी के साथ जाती हुई है तो क्यों नहीं ये जो प्राधिकरण है ये क्यों नहीं जाच कर सकता और ये सिरु जाच कर सकता है ये सजा नहीं दे सकता जाच करने में आप क्यों रोक रहे हैं इनको इनको जांच करने दीजिए आपको सही लगेगा सही है नहीं तो ना सही और यह कोई जब सजा देहीं नहीं सकते और फिर मैंने पूछा भी ऐसी जल्दी क्या है आज ही आप इस बिल को लेके आ रहे हैं आज ही आप चाहते हैं यह पास हो जाए और आप बता दें कि कितनी जां से कितने मामले ले लिया आप बता दें क्या वशक्ता हो गई क्या जल्दबाजी है उसका कोई जवाब नहीं था और इसलिए फिर यह मांगी कि इसको डैफर करो और फिर उपमुख्य मंत्री जी ने बात रखी कि हाँ इसको स्लेक्ट कमिटी को भीजा गया है तो आप संतु कि अपनी कोई भी बात नहीं रखी है तो दो-दो मिनट वह अपनी बात जो है रख सकते हैं इस परंपरा को कैसे देख्य का कोई दुरायनी की चाहे दो मिनिट कम हैं लेकिन मौका तो दिया कि वो विधायक जो अपनी विधान सभा को रिप्रेजेंट करते हैं उन्हें तीन दिन में कोई एक बार भी बोलेगा मौका नहीं तो बहुत दुखत होता तो यह उनका धन्यवाद करेंगे और हम तो चाहते ही थेगी यह सदन और लंबा चले सब को बोलने का मौका दिया जाए यहां चुनके किसलिए आए हमारे पास और कोई स्थान नहीं है अपनी बात रखने का यह विधान सभा ही है जहां विधायक अपनी बात रख सकते हैं अगर यहीं नहीं मिलेगा तो जितना लंबा हो उतना ह विदायकों को जो समय दिया गया दो मिनट का जिन विदायकों की तरफ से कोई विशे पर अपनी बात नहीं रिखाई गई थी उस पर स्पीकर ग्यांचंद गुपता का भी धन्यवाद किया है विदान सभा से कैमरमेन सूरिया के साथ जितेंद्र चौधरी खबर अभी तरफ